जय श्री राम। दोस्तों, अगर इस वीडियो पे आपने क्लिक कर दिए है ना, तो इस वीडियो को आपको अपने दोनों कानों में Earphones लगा के घर के किसी कॉर्नर में बैठ के इस वीडियो को पूरी अच्छे से देखना है, सुनना है, समझना है, क्योंकि ये वीडियो में एकदम फुल मोटिवेशन देने वाला हूं और एकदम गहरी बात करने वाला हूं। तो प्लीज़ प्लीज़ अगर अभी टाइम नहीं है तो बंद कीजिए वीडियो को, बाद में आके देखिएगा, लेकिन पूरी वीडियो देखिएगा। दोस्त देखो, जब तक आप अपनी माँ के पेट में रहते हो ना, पूरी दुनिया की कोई भी ताकत आपका बाल भी बांका नहीं कर सकती। मैं तो बोलता हूं कि अगर भगवान भी उतर जाए ना धरती पे, तो भी वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। आपकी माँ उनसे भी लड़ लेंगी और जीत जाएंगी। लेकिन पूरी कहानी यहीं पे खत्म हो जाती है जिस दिन आप बाहर निकल जाते हैं। जिस दिन आप बाहर निकले उसके अगले दिन से ही या उस दिन से ही पूरी दुनियादारी, दोस्त, रिश्तेदार, पड़ोसी, सब सब आपके सामने चैलेंज फेंकने लगते हैं। और उसके बाद आपकी माँ आपके लिए कुछ नहीं कर सकती। सबसे आपको ही लड़ना पड़ेगा, आपके हिस्से का संघर्ष आपको ही करना पड़ेगा। अब अब इसमें आपका टैलेंट है कि आप इसमें, इस सिचुएशन में, इस चैलेंज को कैसे एक्सेप्ट करते हैं और अपने मन को कैसे शांत रखते हैं, प्लस पॉजिटिविटी के साथ आप कैसे जी सकते हैं, ये आपका टैलेंट होता है। इसके बाद से आपको पता है आज के समय में अगर किसी का मन अशांत करना है ना, तो आप उसको गाली दे दो, आपको लोग गाली दे देंगे आपका मन अशांत करने के लिए। सबसे आसान तरीका यही है। और अगर आपको किसी ने गाली दिया, आप भी शुरू हो जाते, अरे उसने मेरे को गाली दे दिया, आप भी बोलने लगते हो। तो ये चीज़ को आपको हैंडल करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है, है ना, अपने आप पे आपको कंट्रोल रखना पड़ेगा। देखो, जितनी खाई देखे हो ना, खाई जितनी ज़्यादा खाई गहरी रहती है उतनी ही ज़्यादा ऊंची रहती है, उतनी ही ज़्यादा ऊंचाई पे रहती है। आज के समय में देखो, मैं एक बार और आपको बताना चाहूँगा कि मनोज डे का फादर दिन का दो सौ रुपये कमाता था। जिसका लड़का जि, जिसके फादर दिन के दो सौ रुपये कमाते थे, उसका लड़का आज महीने का पंद्रह से सोलह लाख, बीस लाख रुपए आराम से निकाल रहा है। अगर आप पर डे की उसकी इनकम निकालोगे ना, तो पचास हजार और उससे भी ज़्यादा होगी। तो जितनी ज़्यादा गहराई है उतनी ही ज़्यादा ऊंचाई है। जितना ज़्यादा अपोज, उसका कितना अपोज हुआ मनोज का, हर कोई उसका अपोज किया और आज देखो उतने ही ऊपर है वो। तो बताया ना मैंने, जैसी जितनी ज़्यादा गहरी खाई होगी उतना ज़्यादा, उतनी ही ज़्यादा ऊंचाई होगी। जितना उसका अपोज हुआ है आज उतना ज़्यादा, उससे भी ज़्यादा वो कमा रहा है। इसके लिए अगर मैं आपसे पूछूं, क्या वो टैलेंटेड है? क्या आपसे वो कुछ ज़्यादा जानता है? क्या आपसे बिल्कुल बहुत स्मार्ट दिखता है? क्या उसके पास सब कुछ था? इसमें से एक भी सवाल का जवाब अगर आपको हाँ में मिल जाए ना, तो आप यूट्यूब नहीं कर सकते हो। लेकिन नहीं, इनके सबके जवाब में आपको ना ही मिलेगा। तो ये उसका टैलेंट था दोस्त। आप क्या उसके पास डिग्री थी या डिग्री है उसके पास? नहीं, आपके पास भी वो सारी चीज़ें हैं जो उसके पास थी, आप भी कर सकते हो यार। उसको जितना ज्ञान आज के डेट में है ना, आपके पास भी उतना ज्ञान है आज के डेट में। बस उसमें और आप में अंतर यही है कि उसके पास आज पैसे हैं और आपके पास आज पैसे नहीं है। उसके पास आज ऑडियंस है, आपके पास आज ऑडियंस नहीं है। काम करो, अपना टैलेंट आपको इसी दुनिया के बीच में दिखाना पड़ेगा। लोग आपको अपोज करेंगे, लोग आपका मतलब मजाक बनाएंगे, लोग आपको गाली देंगे, लेकिन जितना ज़्यादा अपोज उतनी ही ज़्यादा आप ऊंचाइयों पे जाएंगे। पर्वत देखें ना, पर्वत जितना ज़्यादा नीचे रहता है उतना ही ज़्यादा ऊंचा रहता है। बगल में एक ही जगह पे आप देखिए, यहीं पे खड़े होके आप देखेंगे तो एकदम गहराई है, यहीं पे खड़े होके ऐसे अगर आप ऊपर देखेंगे तो उतनी ही ज़्यादा ऊंचाई है। तो जिस व्यक्ति का जितना ज़्यादा अपोज होता है उतना ज़्यादा वो आगे बढ़ता है। ये बात आपको समझना है और इसी में आपको अपने टैलेंट को दिखाना है। कभी भी नकारात्मक मत होना, आपके हिस्से का संघर्ष आपको करना पड़ेगा। जब आप अंदर थे तो आपकी माँ कितना संघर्ष की आपके लिए, और आप अपने जीवन के लिए संघर्ष नहीं कर सकते हो यार। डरते हो, लगता है कि काम कैसे काम करूं, व्यूज़ ही नहीं आ रहे हैं। इतनी छोटी सी चीज़ के लिए, यूट्यूब जैसी चीज़ के लिए, यार मैं बोलता हूँ यूट्यूब बहुत छोटी चीज़ है। आपको सारे क्रिएटर्स भटकाते हैं कि यूट्यूब बहुत बड़ी चीज़ है, यूट्यूब हौवा है, बहुत सारे लोग यूट्यूब पर आ चुके हैं, बहुत कॉम्पिटिशन हो चुका है, तो फिर मत ही आओ, आप मत ही आओ ना काम करने। मुझको कई लोग बोलते हैं कि आ, सर चैनल बनाना है लेकिन इस कैटे किस कैटेगरी में चैनल बना लूँ, इसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। भाई हर हर चैनल में कंपटीशन ज़्यादा है, आप आओ ही मत यूट्यूब पे। जो और और, और बोल और ऊपर से मुझको मैसेज करके वो लोग ये भी बोलते हैं कि यार सर वो, वो यूट्यूबर बोल रहा था कि इसमें कंपटीशन ज़्यादा है, इस चैनल में काम मत करो। भाई कोई भी आपको ज्ञान देगा, वो खुद काम कर रहे हैं, वो खुद क्यों नहीं काम छोड़ दे रहे हैं बताओ, आप खुद सोचो। आ जाओ यूट्यूब पे, काम करो, कंपटीशन हर जगह ज़्यादा है, लड़ो जीतोगे, लड़ोगे नहीं जीतोगे नहीं। टैलेंट इसी को कहते हैं कि इतनी भीड़ में भी आप अपने आप को साबित करो, अपने आप को प्रूव करो। किसी की बात से आपको नकारात्मक नहीं होना है, किसी की बात को एकदम दिल पे नहीं लेना है, थोड़ा अपने भी दिमाग को लगा के सोचिए यार। ईश्वर ने आपका भी तो दिमाग आपको दिए हैं ना। आप जो बाकी के क्रिएटर्स को देखते आए हो, सुनते आए हो, मेरे को नहीं पता आपने कितने लंबे समय तक उनको सुना है, देखा है, लेकिन इस वीडियो को अगर आप अब तक देख रहे हैं तो मैं आपसे बोलूंगा इस चैनल की सारी वीडियो डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट का लिंक है, एक बार आप मुझको सुनने का मौका दें, मैं पूरी आपकी यूट्यूब की लाइफ बदल के रख दूंगा। यूट्यूब पे कैसे काम करना है, यूट्यूब पे कैसे ग्रो होना है, यूट्यूब कैसे वर्क करता है, कब हमको वीडियो अपलोड करना चाहिए, कैसे क्या वीडियो वायरल होती है, कैसे बूस्ट होती है, कैसे चैनल बूस्ट होता है, सारी बातें मैंने अपनी वीडियोस में किया हूं। बस एक बार आप मुझको सुन लीजिए। आप सभी ने उन सभी वीडियोस को फाइव स्टार रेटिंग्स दी हैं, अभी तक आपके पॉजिटिव पॉजिटिव कमेंट्स आते हैं उन सभी वीडियोस पे। क्यों आते हैं? क्योंकि आपके लिए वो सारी वीडियोस हेल्पफुल रही हैं। तो डरो मत, काम करो। अपोज अगर हो रहा है होने दो, जितना ज़्यादा आपका विरोध होगा उतना ज़्यादा आप ऊंचाइयों पे जाएंगे। ये बात को हमेशा, कुआं जितना गहरा रहता है ना उतना ही उसका पानी मीठा रहता है। तो जितना ज़्यादा लोग आपको बुरा कहेंगे, जितना ज़्यादा आपको गाली देंगे, उतना ज़्यादा आप ऊपर उठोगे। ये बात आप गांठ बांध के रख लो।
देख लो मनोज डे इतना बड़ा एग्जाम्पल है, आपको तो पता ही है यार सारी चीज़ें, मैं क्या आपको बताऊं, लेकिन फिर भी आप पता नहीं क्यों नहीं काम करते हो, मेरे को ये चीज़ समझ ही में नहीं आती। Thank you video देखने के लिए। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वीडियो का, आप वो सारी प्लेलिस्ट की वीडियोस को देखिए अगर आपको एक सफल यूट्यूबर बनना है तो। और किसी की बात को सुन के ना दिमाग मत ख़राब करो यार अपना। दिमाग आपका है, दिन आपका है, मम्मी पापा आपके हैं, क्यों दूसरे की बात को सुन के अपना दिमाग ख़राब कर रहे हैं। Thank you video देखने के लिए। प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में। श्री सीताराम।